बोर्ड मेंबर ने अगला प्रश्न पूछा कि लड़की के किस अंग से खून आता है। बोर्ड मेंबर ने पूछा कि चार अक्षर का है मेरा नाम, गहरी फल छाया देना मेरा काम, पत्तों से कीड़े हैं पलते, कीड़ों से हम कपड़ा बुनते।
कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया कि इसका सही आंसर होगा शहतूत।
बोर्ड मेंबर ने पूछा कि हिमालय से चल के आता, गरीबों का फल सेव कहलाता, वर्ष में दो बार फल लगता, तोता मुझे काटने को भागता।
कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया कि अमरूद, जो कि दो बार फल लगता है और तोते को बहुत पसंद आता है।
बोर्ड मेंबर ने पूछा कि मैं पानी को रोक सकती हूं, भले ही मुझमें हजार छेद हैं, बताओ क्या मेरा भेद है?
कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया कि स्पंज, मैं पानी को रोक सकती हूं, भले ही मुझमें हजार छेद हैं।
बोर्ड मेंबर ने पूछा कि हमेशा आपके सामने रहता हूं लेकिन दिखाई नहीं देता, बताओ कौन हूं मैं?
कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया कि भविष्य, हमेशा आपके सामने रहता हूं लेकिन दिखाई नहीं देता।
बोर्ड मेंबर ने पूछा कि बिना हाथ लगाए, बिना मेहनत किए आप क्या तोड़ बेच सकते हैं?
कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया कि वादा, बिना हाथ लगाए, बिना मेहनत किए आप क्या तो डा सकते हैं।
बोर्ड मेंबर ने पूछा कि एक एक क्षण बढ़ती हूं, हमेशा ऊपर जाती हूं, कभी घटती हूं।
कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया कि आपकी उम्र एक एक क्षण बढ़ती हूं, हमेशा ऊपर जाती हूं, कभी घटती हूं।
बोर्ड मेंबर ने अगला प्रश्न पूछा कि एक आदमी बारिश में खड़ा, न छत, न छाता, न टोपी, न गंजा, फिर भी न हुआ एक भी बाल गीला।
कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया कि क्योंकि उसने रेनकोट पहना हुआ था इसलिए उसका एक हाल भी गीला नहीं हुआ।
बोर्ड मेंबर ने अगला प्रश्न पूछा कि जितना अधिक बढ़ाता हूं उतना ही कम आप देख पाते हैं, बताओ मैं कौन है?
कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया कि अंधेरा जितना अधिक बढ़ाता हूं उतना ही कम आप देख पाते हैं।
बोर्ड मेंबर ने अगला प्रश्न पूछा कि ऐसी कौन सी चीज है जिसके पास अनेक चाबियां होती हैं लेकिन एक भी ताला नहीं खुल सकता?
कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया कि पियानो, जिसके पास अनेक चाबियां होती हैं लेकिन एक भी ताला नहीं खुल सकता।
बोर्ड मेंबर ने अगला प्रश्न पूछा कि एल्फिल टावर किस देश में स्थित है?
इस सवाल का आंसर comment में बताएं।
बोर्ड मेंबर ने अगला प्रश्न पूछा कि साफ होने पर मैं काला हो जाता हूं और गंदा होने पर सफेद हो जाता हूं, बताओ वह क्या है?
कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया कि ब्लैक बोर्ड साफ होने पर मैं काला हो जाता हूं और गंदा होने पर सफेद हो जाता हूं।
बोर्ड मेंबर ने अगला प्रश्न पूछा कि लड़की के किस अंग से खून आता है? दोस्तों, इस क्वेश्चन जानबूझकर पूछे जाते हैं ताकि बोर्ड मेंबर्स को पता चल सके कैंडिडेट इसके बारे में क्या सोचते हैं। आपके हिसाब से इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो सकता है, comment में बताएं।
कैंडिडेट ने इसका आंसर दिया कि लड़की के अगर किसी अंग पे भी चोट लगेगी तो खून निकलेगा, इसलिए लड़की के जिस अंग पे चोट लगेगी उस अंग से खून निकलेगा। दोस्तों प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।